हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं study gk education. दोस्तों, यहाँ पे बहुत ही बड़ी खबर निकल के आ रही है आपके आंगनबाड़ी भर्ती 2019। यहाँ पे कोई आपका एग्ज़ाम नहीं लिया जाएगा, इसमें कोई आपका इसमें एग्ज़ाम फीस नहीं देना है। यहाँ पे निःशुल्क आपका ये फॉर्म भरा जाएगा। इसमें आप ऑफलाइन ऑनलाइन सभी तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे योग्यता जो रखी गई है आठवीं और बारहवीं दसवीं पास रखी गई है। और हायर एजुकेशन जैसे आपने इंटरमीडिएट किया है या ग्रेजुएट किया है तो इसमें अप्लाई आप नहीं कर सकते हैं। यदि अप्लाई करेंगे तो आपका दसवीं पे ही मान्य होगा। पूरा यहाँ से हम डिटेल्स देखेंगे कि कितनी वैकेंसी है और इसमें कब तक फॉर्म अप्लाई हो रहा है, कब तक लास्ट डेट है और जितने भी इसमें सारे पोस्ट हैं आंगनबाड़ी सहायिका का, आंगनबाड़ी का, पूरा यहाँ डिटेल्स देखेंगे। दोस्तों, यदि चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके पल पल के अपडेट के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दें। दोस्तों, मैं बता दूं आपको कि ये फॉर्म जो भरा जा रहा है ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों मोड में भरा जा रहा है। बिहार में आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका के लिए वैकेंसी जो निकाली गई है इस बार, ये 124 पदों पर निकाली गई है। पूरा इसका डिटेल्स हम देखेंगे। कल ही इसको पोस्ट किया गया है, 5 जून को पोस्ट किया गया है इसका। सॉरी दोस्तों, आज ही पोस्ट किया गया है 5 जून को, और वो भी आपको साढ़े आठ नौ बजे के करीब पोस्ट किया गया है। यहाँ से पूरा हम डिटेल्स देख लेते हैं इसका। बिहार के Kishanganj जिले में आंगनबाड़ी सेविका एवं सहायिका के 124 पदों पर भर्तियां होंगी। इसके लिए बिहार सरकार के समाज कल्याण विभाग में आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। सभी भर्तियां जिले के विभिन्न ग्रामीण क्षेत्रों के लिए हैं। इन पदों पर केवल महिलाएं ही आवेदन कर सकती हैं, ठीक है। और इसमें देखिए पूरा डिटेल्स हम देख लेते हैं। आवेदन ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से आप कर सकते हैं, दोनों विकल्प इसमें दिया हुआ है। देखिए, ऑफलाइन आवेदन संबंधी विभाग में जाकर वहां से आपको आवेदन पत्र अंकित करना पड़ेगा। आवेदन का अंतिम तिथि यहाँ पर दिया गया है 10 जून तक लास्ट डेट इसमें दिया गया है, ठीक है। 10 जून से पहले आप अप्लाई करने, आज 5 जून है। देखिए, पदों, योग्यता और आवेदन प्रक्रिया से जुड़ी अधिक जानकारी इस प्रकार है। देखिए, पूरा डिटेल्स इसमें दिया गया है। पूरा यहाँ से डिटेल्स देख लेते हैं कि क्या-क्या दिया हुआ है। देखिए, आंगनबाड़ी सेविका का कुल पद जो दिया गया है 33 पद है। आंगनबाड़ी सहायिका का कुल पद पचहत्तर दिया गया है। मिनी सेविका का कुल पद 16 दिया गया है।
क्षेत्र के आधार पर रिक्तियों का विवरण, क्षेत्र के जैसे किशनगंज ग्रामीण में आपको इकतीस इकतीस पद दिया गया है। अब पदों के आधार पर रिक्तियाँ जैसे आंगनबाड़ी सेविका के लिए चौदह पद दिया गया है, आंगनबाड़ी सहायिका के लिए सोलह पद दिया गया है, मिनी सेविका के एक पद दिया गया है। वैसे ही किशनगंज शहरी के लिए देख लीजिए कुल पद एक है और आंगनबाड़ी के लिए एक पद यहाँ पे दिया गया है। और देखिए यहाँ कोचा धमन के लिए दिया है चौदह पद, कोचा धमन एक जगह है वहाँ के लिए पूरा दिया गया है। और यहाँ पे देखिए आंगनबाड़ी के लिए, आंगनबाड़ी कोचा धमन में आंगनबाड़ी के लिए ग्यारह पद है, आंगनबाड़ी सहायिका के लिए तीस पद दिया गया है, मिनी सेविका के लिए यहाँ पे तीन पद दिया गया है। पोठिया के कुल कुल पद, पोठिया एक जगह है जहाँ पे तेरह पोस्ट यहाँ पे दी गई है। आंगनबाड़ी के लिए देखिए यहाँ पे एक पद, आंगनबाड़ी सहायिका के लिए दो पद यहाँ पे दी गई है और मिनी सेविका के लिए दस पद यहाँ पे दी गई है। ठाकुरगंज के लिए पच्चीस पद रिलीज किया गया है और आंगनबाड़ी सेविका के लिए दो पद, सहायिका के लिए इकतीस पद, इक्कीस पद, सॉरी इक्कीस पद और मिनी सेविका के लिए दो पद दिया गया है। बहादुरगंज के लिए तीन पद रिलीज की गई है और आंगनबाड़ी सेविका के लिए यहाँ पर तीन पद और आंगनबाड़ी सहायिका के लिए एक पद, सॉरी यहाँ दो पद दोस्तों होगा, यहाँ पे एक पद रिलीज किया गया है। और देखिए यहाँ पे यहाँ पे दिगल बैल के लिए यहाँ पे दो पद, जिसमें से आंगनबाड़ी एक और आंगनबाड़ी सहायिका के लिए, सेविका सहायिका के लिए एक एक पद दिया गया है। टेड गाछ के लिए, टेड गाछ के लिए तीन दिया गया है पद, जिसमें से आंगनबाड़ी सेविका के लिए एक पद है, सहायिका के लिए यहाँ पे तीन पद दिया गया है। यहाँ पे दो होगा दोस्तों, यहाँ पे दो पद होगा। और देखिए योग्यता पद के आधार पे यहाँ पे सेविका के लिए मैट्रिक समकक्ष होना चाहिए, आपको पास होना चाहिए मैट्रिक सेविका के लिए। और अधिक जैसे आपने पढ़ाई किया है, इंटरमीडिएट किया है या ग्रेजुएट किया है तो इसमें अप्लाई आप नहीं कर सकते हैं, योग्यता प्राथमिक प्राथमिकता आपको नहीं दी जाएगी अपने, यदि अधिक योग्यता आपका है तो। सहायिका के लिए यहाँ पे आठवीं पास होना चाहिए। इसके बाद देख लेते हैं इन पदों के चयन में जो विधवाएं महिला होती हैं उनको प्राथमिकता दिया जाएगा। और निवास, देखिए निवासी होने का योग्यता, यदि आप उसी ज़िले उसी पंचायत के निवासी हैं तो आपको योग्यता यहाँ पे योग्यता दिया जाएगा। आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के अभ्यर्थियों को मैपिंग पंजी के अनुसार अनुरूप, देखिए मैपिंग के अनुरूप संबंधित का वार्ड का निवासी एवं मतदाता होना अनिवार्य अनिवार्य है या अथवा यहाँ पे आवेदिका के पति ससुर का नाम संबंधित वार्ड में शामिल हो, अंकित हो। यदि आप योग्यता, अयोग्यता देखिए यहाँ पे, यदि आप देखिए सरकारी गैर सरकारी नौकरियों में कार्यरत व्यक्ति जिनका मासिक आय बारह हज़ार से ज़्यादा है, उन प्रतिनिधि को इसमें शामिल नहीं किया जाएगा। ठीक है, अयोग्य उसको घोषित कर दिया जाएगा। आवेदन शुल्क, यहाँ पे कोई आपको आवेदन शुल्क नहीं देना है। इसके लिए ए ए फोर साइज पेपर पर आपको आवेदन करना है। देखिए आपको आवेदन कैसे करना है, बाल विकास परियोजना कार्यक्रम जिला प्रोग्राम कार्यालय में जाके Kishanganj Bihar, वहाँ पे आप वहाँ से आवेदन कर सकते हैं। और देखिए अंतिम तिथि यहाँ पे दी गई है दस जून शाम पाँच बजे तक ये पूरा फॉर्म आप ऑनलाइन या ऑफलाइन जमा कर सकते हैं कार्यालय में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। वीडियो को शेयर करें ताकि और लोगों को भी जानकारी हो सके।